दोस्तों आज की वीडियो के अंदर सीखेंगे Option Selling को। लास्ट वाली वीडियो के अंदर भी हमने Option Selling सीखी थी, लेकिन फर्क दोनों में सिर्फ क्या है कि लास्ट वाली वीडियो में हमने सीखा था क्रेडिट स्प्रेड जो डायरेक्शनल बेसिस पर होता है, यानी आपको ये एनालिसिस करनी पड़ेगी कि बाजार ऊपर जा सकता है या नीचे जा सकता है, फिर उस हिसाब से वो स्प्रेड बनेगा और प्ले होगा। लेकिन आज की वीडियो में आप ही की रिक्वेस्ट के ऊपर लेकर के आया हूँ, जिसके अंदर हमारे एक व्यूअर ने रिक्वेस्ट करी थी, सर डायरेक्शनल तो बता दिया, थोड़ा सा बता दो कि अगर नॉन डायरेक्शनल Option Selling करनी हो तो कैसे करें। तो यानी अगर मार्केट एक जगह रुका हुआ है, मान लेते हैं कि आपने दो परसेंट आगे का दो परसेंट पीछे का एक रेंज बना लिया, अब इस रेंज के अंदर अगर मार्केट रुका हुआ है तो हमें पैसा मिल जाए, धीरे धीरे टाइम डिके होता रहे और वो प्रीमियम कम होता रहे, प्रीमियम गलता रहे और वो हमें पूरा पैसा हम, हम उसका कमा सके और रिस्क मैनेज भी हम कर सके। तो आज की वीडियो में नॉन डायरेक्शनल Option Selling की बात करेंगे। और जो मेन हमारा कंसर्न आता है Option Selling के अंदर कि प्रीमियम बड़ा ज़्यादा लगता है, तो नॉन डायरेक्शनल में कुछ ऐसी स्ट्रेटजीज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जिसके अंदर प्रीमियम ज़्यादा नहीं लगेगा। इनिशियल बेसिस पे चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार रुपये में या उससे कम में भी आपकी स्ट्रेटजी चालू हो जाएगी, आप एग्जीक्यूट कर सकते हो। लेकिन उसका क्या बेनिफिट हो सकता है, क्या उसका ड्रॉबैक हो सकता है, उसके बारे में दोस्तों आज की वीडियो के अंदर डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले स्ट्रेटजी समझने से पहले मैं अपनी एक पीएनएल दिखा रहा हूँ Option Selling का, जिससे मैं आपको कुछ समझाना चाहता हूँ कि क्या ज़रूरी होता है ट्रेडिंग के अंदर जिससे आप मार्केट के अंदर पैसा बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं एक बार पीएनएल दिखा रहा हूँ, वो देखते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों ज़ेरोधा कंसोल में मैं आ गया। मैं तीन चार अकाउंट मैनेज करता हूँ अपने, प्लस एक दो मेरे फैमिली मेम्बर्स के अकाउंट है जिनको मैं मैनेज करता हूँ ट्रेडिंग के लिए। उससे ज़्यादा टाइम होता नहीं, उससे ज़्यादा कर भी नहीं पाते। तो यहाँ देखिए ये सेगमेंट इक्विटी का लगा हुआ है, मैं लगा रहा हूँ फ्यूचर एंड ऑप्शंस, ठीक है। और यहाँ पर मैंने पीएनएल कंबाइंड लगा दिया है। और उसके बाद देखिए डेट मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ एक अक्टूबर से लेकर के सोलह अक्टूबर, यानी आज तक की डेट मैंने यहाँ सेलेक्ट कर ली है, ठीक है। अब यहाँ पर एक रिपोर्ट जनरेट कर देते हैं। और यहाँ पर देखिए मेरे पास अक्टूबर मंथ के कुछ ट्रेड्स आ गए, जिसमें आप देख रहे हैं मैंने कुल मिलाकर के दस ट्रेड लिए और इन दस ट्रेड में से आप देखेंगे पांच ट्रेड रेड में है, मतलब पांच दिन रेड में है, डेज फाइव डेज मेरे नुकसान में गए हैं और फाइव डेज मेरे प्रॉफिट में गए हैं। तो देखा जाए तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट यहाँ पर एक्यूरेसी दिख रही है। क्या कायदे से फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी है? नहीं, ये एक्यूरेसी भी नहीं है। तो जैसे कि आप स्ट्रेटजी देखेंगे तो यहाँ देखिए मैंने रियलाइज करा है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, सिर्फ पंद्रह दिन की ये ट्रेडिंग हुई है। आज की ट्रेड तो चल रहा है, आज का प्रॉफिट एंड लॉस ऐड नहीं हुआ है, जो भी होगा। और उसमें देखिए इतना मेरा चार्जेस एंड टैक्सेस लग गया है, ये देखिए इतना ब्रोकरेजेस एंड गवर्नमेंट के टैक्सेस चार्जेस लग गए।
और यहाँ पर नेट रियलाइज आप देखेंगे लगभग साढ़े चौबीस हज़ार यहाँ पर दिखाई दे रहा है। लेकिन हमने देखा कि पाँच दिन प्रॉफिट में गए, पाँच दिन नुकसान में गए, लेकिन क्या एक्चुअली हमारी एक्यूरेसी इतनी आ रही है? नहीं, हमारी एक्यूरेसी इतनी भी नहीं आ रही है। अब यहाँ पर देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा बैंक निफ्टी के सारे ट्रेड्स और उसे सारे Option Selling के ट्रेड्स हैं, ऑप्शंस बाइंग के भी नहीं है। ऑप्शंस बाइंग में करता नहीं हूँ और रेयर होता है कि मैं ऑप्शंस बाइंग करता हूँ, वो कोई अपॉर्चुनिटी लेनी होती है या फिर हैच करना होता है तो मैं करता हूँ। अब ये देखिए Option Selling के सारे ट्रेड्स हैं और आप देखेंगे ज़्यादातर ट्रेड में दो हज़ार रुपये के आसपास का नुकसान सेट है। लेकिन एक ट्रेड ऐसा गया जिसमें मुझे साढ़े बारह हज़ार आए, एक ट्रेड ऐसा गया जिसमें मेरे को चौदह हज़ार रुपये का प्रॉफिट आया और उसके बाद देखिए फिर दो दो हज़ार के लगातार नुकसान, फिर एक ट्रेड ऐसा आया जिसमें चौदह हज़ार रुपये का प्रॉफिट आया, फिर एक ट्रेड ऐसा जिसमें ग्यारह हज़ार का प्रॉफिट आया, फिर एक ट्रेड ऐसा जिसमें छः हज़ार का प्रॉफिट आया। तो मैं अगर देखूँ यहाँ पर कुल मिलाकर के बीस ट्रेड्स हैं, यहाँ पर बीस ट्रेड लिए गए हैं और इन बीस ट्रेड के अंदर से सिर्फ एक, दो, तीन, चार और पाँच, सिर्फ ये पांच ट्रेड ऐसे हैं जो प्रॉफिटेबल है। बाकी पंद्रह ट्रेड मार्केट के अंदर लॉस के अंदर है, लेकिन लॉस इनका कैप्ड है, दो हज़ार के आसपास का नुकसान हो रहा है। लेकिन जिनके अंदर प्रॉफिट आ रहा है उनके अंदर हम इतना पैसा कमा रहे हैं कि वो सारे लॉसेस कवर हो रहे हैं। तो देखा जाए तो सिर्फ 25% ही ट्रे, ट्रेड में ठीक कर रहा हूँ, यानी बहुत खराब ट्रेडर हूँ मैं मार्केट के अंदर। सिर्फ 25% ही ट्रेड ठीक है, 75% तो लॉस में गए। लेकिन मैंने अपनी साइकोलॉजी को सेट करा हुआ है और मुझे पता है मार्केट के अंदर पैसा कैसे निकाला जा सकता है। यानी जब आपको मार्केट के अंदर प्रॉफिट आ रहा हो तो आप बड़ा ग्रैब करो, और जब मार्केट में नुकसान आ रहा हो तो एक रीजनेबल एसएल के अंदर बाहर हो जाओ। यही दोस्तों हर सेगमेंट में काम करेगा, चाहे आप Option Selling कर रहे हो, चाहे आप ऑप्शंस बाइंग कर रहे हो, चाहे आप फ्यूचर्स कर रहे हो, चाहे आप कैश मार्केट में काम कर रहे हो, चाहे कमोडिटी कर, कमोडिटी कर रहे हो, चाहे करेंसी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, सिर्फ यही चीज़ दोस्तों मार्केट में काम आएगी और कुछ काम नहीं आएगा। तो सिर्फ पांच ट्रेड ठीक थे, पंद्रह ट्रेड लॉस में थे, लेकिन फिर भी मैं मार्केट के अंदर पिछले पंद्रह दिन के अंदर प्रॉफिटेबल हूँ। अगर मैं परसेंटेज टर्म के अंदर बात करूँ तो पाँच परसेंट का रिटर्न मैं ऑलरेडी निकाल चुका हूँ इस महीने में। फाइव परसेंट का रिटर्न ऑलरेडी निकल चुका है और पाँच परसेंट और निकल जाए तो सोने पे सुहागा हो जाएगा, लेकिन हर बार ऐसा होता नहीं है मार्केट में, लेकिन निकल भी सकता है। तो अगर पचास हज़ार आ गए तो पाँच लाख की कैपिटल में ये रिटर्न निकल रहा है, तो पाँच परसेंट मेरा तो टारगेट दोस्तों रहता है दो तीन परसेंट भी ऑन एवरेज आ जाए तो मोर देन इनफ है। अब इसके अंदर जो मेरा फंड है पाँच लाख, उसके अंदर एक चीज़ मैंने और करी हुई है, इसको लिक्विड पीस के अंदर रखा हुआ है जिसके अंदर मुझे इंटरेस्ट मिलता है, तो वो इंटरेस्ट भी मुझे लगभग आधा परसेंट हर महीने का मिलता है, तो ढाई हज़ार रुपये और ऐड करूंगा मैं इसके अंदर, तो वो मेरा एक एक्स्ट्रा प्रॉफिट और हो गया। तो ये दोस्तों एडवांटेज मुझे और साथ में मिलता है, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर के दोस्तों इस तरीके से मार्केट के अंदर मैंने प्ले करा हुआ है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको साइकोलॉजी समझ में आ गई कि पैसा कमाने के लिए रिस्क को मैनेज करना पड़ेगा।
और जब आपको पैसा मिल रहा है तो बड़ा पैसा ग्रैब करने की कोशिश करनी पड़ेगी या ऐसी स्ट्रेटेजी आपको बनानी पड़ेगी जिसमें बड़ा पैसा आए और छोटे छोटे ऐसे लगते रहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal। तो सबसे पहले अगर आप डायरेक्शनल बेस Option Selling करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको एक रेंज डिफाइन करनी पड़ेगी कि किस रेंज के अंदर अगर मार्केट रहेगा तो मुझे प्रॉफिट आएगा। तो उसके लिए हम टेक्निकल एनालिसिस का यूज़ कर सकते हैं या फिर डाटा एनालिसिस का यूज़ कर सकते हैं। डाटा एनालिसिस हम कैसे करते हैं मार्केट के अंदर, हम हिस्ट्री देखते हैं। फॉर एग्जांपल निफ्टी के अंदर अगर हमें डायरेक्शनल बेस सेलिंग करनी है तो हम हिस्ट्री देखेंगे निफ्टी फिफ्टी की कि कितनी रेंज के अंदर अमूमन निफ्टी फिफ्टी रहता है। तो नॉर्मली डाटा एनालिस्ट क्या करते हैं, वो ये देखते हैं कि मान लेते हैं कि एक हफ्ते के अंदर निफ्टी की जो रेंज है वो टू परसेंट की है, यानी दो परसेंट वो ऊपर जाएगा या दो परसेंट वो मार्केट के अंदर नीचे जाएगा। तो एक उसने एक रेंज डिफाइन कर ली मार्केट के अंदर कि इस रेंज के आसपास निफ्टी रह सकता है, दो परसेंट ऊपर या दो परसेंट नीचे। तो वो क्या करेगा, ऐसी स्ट्रेटेजी बनाएगा कि दो परसेंट निफ्टी ऊपर चले जाए या नीचे चले जाए, उसके अंडर में अगर रहता है तो मुझे प्रॉफिट आएगा, अगर उसके बाहर जाएगा तो नुकसान होगा, फिर उसको स्टॉप लॉसेस लेने पड़ेंगे या फिर अपनी स्ट्रेटेजी बंद करनी पड़ेगी या फिर उसको रीबैलेंस करना पड़ेगा। तो इस तरीके से डाटा एनालिस्ट काम करते हैं। लेकिन मैं आपको सिंपल तरीका बताता हूं जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं रेंज डिफाइन करने के लिए। तो देखिए लास्ट वाली वीडियो में तो हमने R S I and moving average लगा करके डायरेक्शन जानने की कोशिश करी थी एज पर टेक्निकल एनालिसिस। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं एक इंडिकेटर की जिसका नाम है एटीआर, एवरेज ट्रू रेंज। कैसे लगाते हैं मैं एक बार लगा के दिखाता हूँ, ये आरएसआई बंद कर देता हूँ मैं, ठीक है ना, आरएसआई की आज जरूरत है नहीं। तो यहाँ पर देखिए इंडिकेटर वाला सेक्शन देखिए यहाँ पर आपको मिलता है। ये जो मैं यूज़ कर रहा हूँ फायर्स का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में यूज़ कर रहा हूँ। इसका अकाउंट ओपनिंग लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है जिसमें फ्री में आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं अगर आप करना चाहे तो। तो यहाँ पर देखिए ए टी आर में लगा रहा हूँ एवरेज ट्रू रेंज। ये देखिए average true range indicator basically क्या करता है कि आप उसको एक टाइम पीरियड देते हो। जैसे कि देखिए यहाँ सेटिंग्स में मैं जाता हूँ तो इसको आपने एक लेंथ दी फोर्टीन की, तो ये आपकी फोर्टीन कैंडल्स को कैप्चर करेगा और फोर्टीन कैंडल्स को कैप्चर करके उसका एक एवरेज निकाल करके आपको ये बताएगा कि एक पर्टिकुलर जो सिक्योरिटी है ये कितना परसेंट, कितना रेंज इसका ऊपर का है, कितना रेंज इसका नीचे का है। मतलब एक रेंज आपको बता देगा कि ये इसकी रेंज है। तो नॉर्मली यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है मार्केट के अंदर, हम ये देख रहे हैं। तो ये देखिए निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स लगा हुआ है और मैंने यहाँ पर एक डे का कैंडल लगाया हुआ है, ठीक है ना, वन डे का टाइम फ्रेम लगाया हुआ है। तो ये वन डे की फोर्टीन कैंडल्स को कैप्चर कर रहा है और आपको ये बता रहा है कि एक दिन के अंदर जो निफ्टी की मोमेंटम है यानी जो उसकी रेंज है वो है ऑन अ एवरेज 243, यानी इतना निफ्टी लो से ऊपर जा सकता है या हाई से नीचे जा सकता है। समझ में आ गया, ये इसकी रेंज है। तो अगर मुझे एक्सपायरी के लिए कोई स्ट्रेटजी बनानी है तो मैं स्ट्रेटजी कैसे बनाऊंगा? मैं इस तरीके से Option Selling की स्ट्रेटजी बनाऊंगा कि अगर मार्केट इस 243 की रेंज के अंडर में रहता है, यानी मैं एक पुट यहाँ पर शॉर्ट करने की कोशिश करूंगा, एक कॉल में यहाँ शॉर्ट करने की कोशिश करूंगा, प्रोटेक्शन में ले सकता हूँ, Iron Condor भी बना सकता हूँ या फिर Batman strategy बना सकता हूँ। वेरियस Strategies मार्केट में बन सकती है। अब यहाँ पर देखिए एक रेंज मैंने यहाँ पर बना ली, अगर मार्केट इस रेंज में रहेगा तो मुझे पैसा मिल जाएगा, लेकिन अगर मार्केट इस रेंज से बाहर आता है तो या तो मुझे अपना एसएल लेना पड़ेगा या फिर इसको थोड़ा स्ट्रेटजी को रीबैलेंस करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो एडजस्ट करना पड़ेगा स्ट्रेटजी को ताकि मुझे एक प्रॉफिट आ जाए। तो इस तरीके से मार्केट में हम रेंज वाली स्ट्रेटजी बना सकते हैं, रेंज हमें यहाँ से मिल जाएगी। तो जिस भी इंडेक्स या किसी स्टॉक के ऊपर आप ऐसी कोई स्ट्रेटजी बना रहे हैं रेंज बेस्ड, तो आपको एटीआर के थ्रू पता लग जाएगा कि उसकी रेंज क्या है, ऑन एवरेज रेंज क्या है। अब चलिए एक काम करते हैं, अगर मुझे मंथली स्ट्रेटजी बनानी है, मैं चाहता हूं कि एक मंथ वाला कोई ऑप्शंस की स्ट्रेटजी बनाऊं और उसकी एक रेंज डिफाइन मुझे करनी है, तो मैं कैसे करूंगा? तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा, अगर वन मंथ की मुझे कोई स्ट्रेटजी बनानी है, यानी वीकली एक्सपायरी नहीं मंथली एक्सपायरी की, तो मंथली एक्सपायरी के लिए क्या करूंगा, मैं मंथली टाइम फ्रेम लूंगा और वहां से मुझे एक रेंज पता लग जाएगी। तो मंथली एक्सपायरी के हिसाब से निफ्टी फिफ्टी की एक रेंज आ रही है जो आपको यहाँ दिख रही है 1200। तो 1200 का मतलब ये है कि मार्केट में एक हाई प्रोबेबिलिटी ये है कि निफ्टी की एवरेज रेंज 1200 है, तो ये 1200 रेंज के आसपास ही कहीं रहने वाला है। लेकिन ज़रूरी नहीं है, रेंज ज़्यादा भी हो जाती है, वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है, जब मार्केट क्रैश होती है तो रेंज एकदम बढ़ जाएगी, तो उस केस में हमारा एसएल काम आएगा या एडजस्टमेंट काम आएगी मार्केट की, ठीक है, क्लियर है। तो हमें पता लग गई 1200 रेंज। तो एक काम करते हैं कि स्ट्रेटजी बिल्ड करते हैं जो लगभग एक महीने के आसपास की स्ट्रेटजी बना के देखते हैं और ये देखते हैं कि 1200 रेंज की जब हम स्ट्रेटजी बनाते हैं तो क्या हमें प्रॉफिट है, क्या मार्केट में लॉसेज आ सकते हैं। तो स्ट्रेटजी देखिए कैसे बनाएंगे। तो स्ट्रेटजी बनाने के लिए मैं सेंसिबल का यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर देखिए build a new custom strategy पे मैंने क्लिक करा। सबसे पहले आप एक्सपायरी सेलेक्ट करो। तो यहाँ पर देखिए हमने वन मंथ की रेंज जानी थी तो वन मंथ के हिसाब से बना रहे हैं। जिनको एक हफ्ते की रेंज बनानी है एक हफ्ते की भी बना सकते हैं, लेकिन मैं एक हफ्ते की प्रेफर नहीं करता हूँ, जिसका मैं रीज़न बताऊंगा क्यों नहीं करता, लॉजिक बताऊंगा कि किस लॉजिक की वजह से मैं वन वीक वाली नहीं करता। अब यहाँ पर देखिए 28 नवंबर वाली जो एक्सपायरी है इसको 43 डेज अभी रिमेनिंग है, ठीक है। मैं उनतीस दिन वाली भी कर सकता हूँ, वो मैं इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि ये एंड ऑफ मंथ की नहीं है, मतलब मिड ऑफ मंथ की एक्सपायरी है, इसके अंदर लिक्विडिटी इश्यूज रहते हैं।
दैट्स दैट्स वाई रीज़न कि हम इसको 43 डेज वाली में एक बार कैप्चर करेंगे और 1200 की जो पॉइंट्स की रेंज है उसको देखेंगे। तो मार्केट दोस्तों अभी चल रहा है ऑलमोस्ट 25,000 पर, ठीक है। तो 1200 पॉइंट्स हम आगे करते हैं निफ्टी के, तो अगर हम 1200 पॉइंट्स निफ्टी के आगे करते हैं तो लगभग 26,200 आएगा। तो हम एक रेंज बना रहे हैं 26,200, ठीक है। तो मान लेते हैं कि 26,200 की एक कॉल मैंने शॉर्ट कर दी, तो एक कॉल मैंने शॉर्ट कर दी जिसके लिए मुझे लगा पचास हज़ार का फंड लगेगा, पचास पचपन हज़ार का फंड लगेगा, जिसमें मेरी एक कॉल शॉर्ट हो जाएगी 26,200 की 28 नवंबर की जो एक्सपायरी है उसकी। तो कहने का मतलब ये है कि मार्केट अगर 26,200 से नीचे रहेगा तो मुझे 2,300 रुपये का पूरा का पूरा प्रीमियम मिल जाएगा और इसके लिए मुझे फंड लगा सिर्फ पचास इक्यावन हज़ार। परसेंटेज के टर्म में देखा जाए तो 4.8% ये होता है। चलिए अब एक काम कर रहे हैं कि नीचे की तरफ भी एक लगा लेते हैं, पुट भी लगा लेते हैं, रेंज तो हमने डिफाइन कर ही ली। तो 25,000 में से 1200 पॉइंट हम और कम करते हैं तो लगभग हमारे पास आएगा 23,800। तो 23,800 वाली देखते कितने रुपए की चल रही है, तो ये देखिए 97 रुपीज़ की ये चल रही है। तो इसको भी उठा करके शॉर्ट करते हैं। अब क्या हुआ, हमारा फंड नीडेड, अब देखिए मार्जिन उतना नहीं लगा, कायदे से पचास हज़ार कॉल का पचास हज़ार पुट का लगना चाहिए, वो नहीं लगा। तो यहाँ पर देखिए मार्जिन बेनिफिट आपको मिल गया। तो सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ में आप ये काम कर सकते हैं और इसके अंदर आपको आठ परसेंट का रिटर्न मैक्सिमम मिल सकता है, चार हज़ार सात सौ पचास रुपये। अगर मार्केट किस रेंज में रहती है, रेंज देखिए तेईस हज़ार आठ सौ से लेकर के छब्बीस हज़ार दो सौ के बीच में अगर मार्केट एक्सपायर्ड कर गई तो आपको ये पूरा पैसा मिल जाएगा चार हज़ार सात सौ पचास, जो लगभग चालीस पैंतालीस दिन का हमारा ये ट्रेड है। और इसमें बासठ हज़ार तिरसठ हज़ार रुपये यानी सिक्सटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ लगेगा। अब इसका ग्राफ देखिए, ग्राफ कैसा बना हुआ है। इसका ग्राफ कुछ इस तरीके का बना हुआ है जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। इसको मैं जूम आउट करता हूँ, ये देखिए अब इस तरीके का ग्राफ है। इसके अंदर विन होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो प्रोबेबिलिटी एक बार देखते हैं। 76% चांस है कि आप यहाँ से पैसा बना करके निकलोगे। बात समझ में आ गई आपको? ये देखिए 76% चांस। अब इसके अंदर देखिए ग्रीक्स भी हम देख सकते हैं मार्केट में, और देखिए थीटा, देखिए थीटा का मतलब है 162, अभी 162 का थीटा है। अगर मार्केट कुछ भी रिएक्ट नहीं करता तो एवरी डे आपको एक सौ बासठ रुपये का डिके होगा और धीरे धीरे ये डिके बढ़ता भी जाएगा। अभी डेढ़ सौ हो रहा है, फिर 200, फिर 250, फिर 300, फिर 400, ऐसे करके होगा। तो ऑलमोस्ट मान लीजिए 162, और मैक्सिमम आपको कितना प्रीमियम मिलेगा, आपको प्रीमियम मिलेगा 4750। यानी मार्केट इस रेंज के बीच में रहा तो आपको पूरा पैसा मिल जाएगा। लेकिन अब प्रॉब्लम ये आती है कि मार्केट अगर अपनी रेंज से बाहर निकलता है तब हम मार्केट के अंदर क्या करेंगे? भाई ऐसा ज़रूरी तो नहीं मार्केट इस रेंज में ही रहेगा।
बीस पच्चीस परसेंट चांसेस है कि मार्केट इस रेंज को क्रॉस करके बाहर आ जाए, या तो इसको क्रॉस करके बाहर आ जाए या इसको क्रॉस करके बाहर आ जाए। तो मार्केट में लोग एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए दोस्तों पता है क्या करते हैं? देखिए मार्केट जब पैनिक में होता है ना तो अननेसेसरी नीचे गिर जाता है। एवरीबडीज नो कि मार्केट में जब कोई क्रैशेज आते हैं, कुछ होता है, तो मार्केट अननेसेसरी नीचे गिरता है और बहुत तेजी से नीचे गिरता है। अभी हाल फिलहाल में जो इवेंट आया था, जब सेंटर के इलेक्शन थे जिसमें बीजेपी को कम सीट मिल रही थी, उसके अंदर आपने देखा कि निफ्टी सात आठ परसेंट तक नीचे आ गया था एक ही दिन में। तो कई लोग क्या करते हैं, ये पुट वाला जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको नहीं लेते, वो पुट वाला हटा देते हैं। वो कहते हैं जी हम सिर्फ कॉल के ऊपर बैठेंगे, क्योंकि अगर मार्केट बढ़ेगा तो धीरे धीरे बढ़ेगा, और मार्केट अगर गिर गया, कितना भी गिर जाए, अब कॉल आपने शॉर्ट करी हुई है और मार्केट कितना भी गिर जाए तो आपको ये पैसा मिल जाएगा 2300। अब यहाँ पर क्या है, काफी लोगों की एक्यूरेसी बढ़ जाती है। अब यहाँ पर देखिए प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट देखिए यहाँ आपकी क्या हो गई, 85% हो गई। तो काफी लोग एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए ये काम करते हैं, सिर्फ कॉल को ही शॉर्ट करते हैं और बाकी चीज को शॉर्ट नहीं करते। अब रिस्क तो यहाँ भी है, ऐसा नहीं कि रिस्क यहाँ नहीं है भाई। मार्केट अगर बढ़ गया और बहुत वॉयलेट तरीके से, मतलब बहुत वॉलेटिलिटी के साथ मार्केट सीधा बढ़ गया, तो आपको नुकसान तो यहाँ भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि मार्केट ऊपर नहीं जा सकता, मार्केट तो ऊपर जा सकता है। तो काफ़ी लोग इसमें भी काफ़ी पैनिक होते हैं। तो काफ़ी लोग क्या करते हैं मार्केट के अंदर इसको हैजिंग पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, यानी उनके पास ऑलरेडी एक पोर्टफोलियो होता है स्टॉक्स का, या निफ्टी मान लेते हैं निफ्टी उन्होंने खरीदा हुआ होता है, तो वो कॉल शॉर्ट करते रहते हैं इस वजह से कि मार्केट अगर नीचे गई तो ये आपको पैसा देता रहेगा। 2300 मतलब लगभग 4-5 परसेंट है ये चालीस पैंतालीस दिन में। और अगर मार्केट ऊपर गई तो वो पोर्टफोलियो उनका स्टॉक्स का बढ़ चुका होगा और यहाँ पर नुकसान सहन कर लेंगे, और क्या होगा। कई लोग क्या करते हैं, डिसाइड कर लेते हैं, जैसे कि मान लेते हैं 2310 का आपको टोटल प्रॉफिट आना है, तो जैसे ही 2300 के आसपास का नुकसान हुआ तो अपनी स्ट्रेटेजी बंद कर देते हैं। तो वो आपके ऊपर डिपेंडेंट है कि आपको चीज़ें कैसे मैनेज करनी है। और ओवरनाइट रिस्क दोस्तों मार्केट में रहता ही है। अब चलिए एक स्ट्रैटेजी बताता हूँ जिसका नाम है Iron Condor Strategy, जो काफ़ी कम पैसे में आपकी अप्लाई हो जाती है। देखिए मैंने दोनों ले ली है, तेईस अस्सी का हमने पुट भी ले ली है, बारह सौ पॉइंट नीचे हमने पुट ले ली है, बारह सौ पॉइंट ऊपर हमने मार्केट के अंदर कॉल ले ली है। और एक स्ट्रैटेजी हमारी ऐसी बन गई है जिसके अंदर अनलिमिटेड लॉस का पोटेंशियल है, यानी मार्केट अननेसेसरी नीचे गिर गई या अननेसेसरी ऊपर चलेगी, दस परसेंट नीचे गिर गई, दस परसेंट ऊपर चलेगी, तो आपको नुकसान हो सकता है। तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम अपोजिट डायरेक्शन की एक कॉल बाय कर लेंगे, जितना लॉट हमने शॉर्ट करा है। तो देखिए 98.90 रुपीज़ की हमने ये बेची है, तो 200 पॉइंट्स नीचे हम एक काम करते हैं, एक पुट बाय कर लेते हैं जिसका हमें प्रीमियम देना है 78 रुपीज़। तो 98 रुपीज़ हमने यहाँ शॉर्ट करा, 78 का प्रीमियम दिया, अब हमें सिर्फ बीस रुपये बीच का मिल रहा है। अब इसके अंदर देखिए क्या हुआ, आपका फंड नीडेड तो थोड़ा सा बढ़ गया, लेकिन यहाँ पर देखिए आपके प्रॉफिट होने के चांसेस कम हो गए। अब यहाँ पर देखिए इस साइड आपका लिमिटेड रिस्क हो गया। अब यहाँ पर मार्केट अगर नीचे गिरता है तो आपका एक रिस्क है वो लिमिटेड है। इसी तरीके से हम उस साइड का भी रिस्क लिमिटेड कर सकते हैं। कैसे करेंगे, आगे बढ़ते देखिए छब्बीस हजार दो सौ की दो सौ की दोस्तों कॉल हमने शॉर्ट करी है, तो प्रोटेक्ट करने के लिए हम 200 पॉइंट्स नीचे मान लेते, एक हमने बाय कर लिए, ठीक है। अब दोनों साइड का रिस्क हमारा लिमिटेड हो गया। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, आपका मैक्स प्रॉफिट हो गया है बारह सौ रुपये, मैक्स लॉस हो गया है तीन हज़ार सात सौ के आसपास, और आपका फंड नीडेड रह गया है सिर्फ बत्तीस हज़ार, मोटा मोटा पैंतीस हज़ार मान लीजिए या राउंड फिगर में चालीस हज़ार मान लीजिए। चालीस हज़ार अगर आपके पास होंगे तो ये स्ट्रैटेजी प्ले हो जाएगी और इस स्ट्रैटेजी के अंदर आपको बारह सौ रुपये के आसपास का मैक्स प्रॉफिट होगा। कब होगा? जब मार्केट इस रेंज के अंदर रहती है, तेईस अस्सी से ले तेईस आठ सौ से लेकर के छब्बीस दो सौ के बीच में रहती है। लेकिन आपको अब ये डर नहीं है, अनलिमिटेड लॉस का डर नहीं है, यानी मार्केट अननेसेसरी ऊपर या नीचे चलेगी तो आपको उसका डर नहीं है, यानी मार्केट इस रेंज के बीच में रहेगी तो आपको प्रॉफिट आ जाएगा और आप ये पूरा पैसा कमा लोगे। लेकिन अगर मार्केट रेंज से बाहर निकलती है तब दोस्तों एक मेन इशू स्टार्ट होता है कि तब हमें क्या करना है। तो आप वेरियस तरीके से एडजस्टमेंट कर सकते हैं मार्केट के अंदर। जैसे कि देखिए पहला तरीका क्या हो सकता है मार्केट में, मान लेते हैं मार्केट आपके एक रेंज में आ गया, मान लेते हैं इस पॉइंट पर मार्केट आ गया, ठीक है, इस पॉइंट पर मार्केट आ गया या इस पॉइंट पर मार्केट आ गया, ठीक है, मान लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं। तो जो लैग आपको नुकसान दे रहा है, मान लेते हैं इस पॉइंट पर मार्केट आ गया तो ये वाला लैग, कॉल वाला जो लैग है ये आपको लॉस दे रहा होगा, तो आप इससे एग्जिट हो सकते हैं, आप इससे एग्जिट हो जाइए और बाकी लैग के अंदर अगर प्रीमियम बचा है कमाने के लिए तो उसको चालू रखिए। तो एक काम तो दोस्तों ये हो सकता है कि एक लेग आपने अपना हटा लिया और दूसरा लेग आपका चालू है ताकि उसका पूरा प्रीमियम मिल जाए अगर बचा है तो। अगर उसको प्रीमियम ही अगर 90-95% डिके हो चुका है तो पूरी स्ट्रेटजी बंद करने में ही बेनिफिट है। और अगर यहाँ पर आ गया तो पुट वाला लेग आप बंद कर सकते हैं, जो आपने बेचा था उसको हटा दीजिए, इसको चालू रहने दीजिए अगर प्रीमियम बचा है तो। इस तरीके से आपका Risk Management हो जाएगा। दूसरा, अगर इस पॉइंट पर अगर मार्केट आती है तो आप पूरी स्ट्रेटेजी, प्रॉपर स्ट्रेटेजी आप एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि आपको यह पता लग गया शायद मार्केट ज़्यादा वोलेटाइल हो रही है और मुझे प्रॉपर स्ट्रेटेजी अपनी एग्जिट कर लेनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पर जब अगर मार्केट आ रही होगी तो आपका नुकसान भी लगभग 1200-1500 के आसपास चल रहा होगा, तो 1200-1500 के आसपास नुकसान चल रहा है तो आप अपनी पूरी स्ट्रेटेजी को आपको एग्जिट करना पड़ेगा। तो ये दोस्तों मार्केट में किया जा सकता है, इस तरीके से चीज़ें मैनेज हो जाएगी। दूसरा, काफ़ी लोग क्या करते हैं, एडजस्टमेंट करते हैं। एडजस्टमेंट कैसे करते हैं, जरा मैं आपको थोड़ा सा हिंट देता हूँ।
मान लेते हैं कि मार्केट अभी यहाँ है पच्चीस हज़ार पर, मान लेते हैं मार्केट यहाँ पर आ गई चौबीस हज़ार पाँच सौ पर आ गई, ठीक है। तो चौबीस हज़ार पाँच सौ में जो पुट वाली साइड है ये आपकी लॉस में चल रही होगी या इसको थोड़ा बहुत लॉस हो रहा होगा, और जो कॉल वाली साइड है ये आपकी थोड़ी सी प्रॉफिट में चल रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करते हैं काफ़ी लोग, इस कॉल वाली साइड को कॉल को बेच के, जैसे कि देखिए यहाँ पर पैसा बन गया होगा तो इसको बेच करके, इसको एग्जिट करके थोड़ा सा ऊपर वाली थोड़ी सी और आगे जा करके कॉल शॉर्ट करते ताकि और ज़्यादा प्रीमियम मिल जाए और इधर की तरफ के जो लॉसेज है वो कम होते चले जाए। ठीक यही काम आप पुट वाली साइड भी करके चीज़ों को एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये दोस्तों एडजस्टमेंट है जिसको आप मैनेज कर सकते हैं। तो इस तरीके से चीज़ें मैनेज हो जाएगी, या फिर जो मैंने आपको पहले तरीका बताया उस तरीके से Risk Management किया जा सकता है। तो ये दोस्तों हो गया Iron Condor. तो इस स्ट्रैटेजी को जो हम Iron Condor बोलते हैं, तो इसको एक बार मैं प्ले करके बताता हूँ कि इसको कैसे प्ले करते हैं। फिर देन एक स्ट्रैटेजी और बताऊंगा जो Batman Strategy है, जिसको काफ़ी लोग यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैं एक बार सिमुलेटर पे आपको लगा करके दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से प्ले होगी सिमुलेटर पे। तो सिमुलेटर पे की अगर हम बात करें तो यहाँ देखिए बारह सौ के आसपास की निफ्टी की रेंज चल रही है मंथली। तो कोई भी एक मंथ ले लेते हैं मार्केट के अंदर, फॉर एग्जांपल हम मैं आ, मैं ले लेते हैं, ये देखिए, तो ये देखिए, तो अप्रैल 26 अप्रैल के लिए हम कोई स्ट्रैटेजी ढूंढ रहे हैं, तो हमने एक एक्सपायरी ली 30 मई वाली, लगभग एक महीना आगे, 30-35 दिन आगे की, ठीक है ना। 26 अप्रैल को हम स्ट्रेटजी बना रहे हैं और हमने एक्सपायरी ली जो मई का एंड वाली एक्सपायरी है वो हमने निफ्टी के लिए। हमें पता है निफ्टी की जो रेंज है वो 1200 के आसपास की रेंज है। तो यहाँ पर देखिए जो स्पॉट प्राइस चल रहा है बाईस सौ बाईस हज़ार छः सौ चल रहा है। तो हम क्या कर रहे हैं, तेईस हज़ार आठ सौ की कॉल देखते हैं कितने रुपए की चल रही है। तो यहाँ देखिए तेईस हज़ार आठ सौ रुपये की जो कॉल है वो सिर्फ अट्ठाईस रुपये की यहाँ चल रही है, सिर्फ अट्ठाईस रुपये। तो यहाँ हम इसको शॉर्ट करते हैं। एक बार रेंज देख, मई मंथ में रेंज क्या थी इसकी, तो एक सेकेंड देखिए मई मंथ में रेंज लगभग इसकी हज़ार पॉइंट्स के आसपास थी। तो उसी हिसाब से स्ट्रैटेजी बनाते हैं। तो एक काम करते हैं, ये वाला हटा करके हम तेईस छः सौ वाली एक कॉल को शॉर्ट करते हैं। ये देखिए तेईस छः सौ वाली एक कॉल हमने शॉर्ट करी, ठीक है, और उसके अगेंस्ट में 200 पॉइंट्स नीचे हमने एक बाय कर ली, एक Iron Condor हमारा बन गया, ठीक है। देन उसके बाद हम देखते हैं इक्कीस छः सौ वाली पुट देखते हैं। तो इक्कीस छः सौ वाली पुट देखिए फिफ्टी एट की चल रही है, तो इसको एक बार शॉर्ट करते हैं और 200 पॉइंट नीचे की हम प्रोटेक्शन के लिए एक पुट बाय कर लेते हैं ताकि हमें अनलिमिटेड नुकसान ना हो। तो कुल मिलाकर के दोस्तों ये हमारी स्ट्रेटजी यहाँ पर डेवलप्ड होगी, जिसके अंदर मात्र हमें 2.4% का ही प्रॉफिट आ रहा है, ज़्यादा नहीं आ रहा है। तो अगर मार्केट इस रेंज के अंदर रहती है तो हमें प्रॉफिट आएगा, अदरवाइज प्रॉफिट नहीं आएगा। तो एक काम करते हैं, इसको आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि आ, किस तरीके से वर्क कर रही है। तो हमने क्या डिसाइड करा है, देखिए देखिए छः सौ सात सौ रुपये का प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट आ गया तो ठीक, और मान लेते हैं यही नुकसान अगर हमें दिख गया स्ट्रैटेजी में तो या तो हम एडजस्ट कर सकते हैं या आप अपनी स्ट्रैटेजी एग्जिट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एग्जिट करना पसंद करूँगा। तो यहाँ पर देखते क्या रहता है। तो ये देखिए अभी फोर्टी टू रुपीज़ का नुकसान हो रहा है। फिर नेक्स्ट डे पर हम आते हैं, फिर देखिए डेढ़ सौ रुपये का नुकसान हुआ। फिर नेक्स्ट डे करते हैं सेवेंटी फाइव का नुकसान हो रहा है, एक सौ चार का लॉस हो रहा है, सेवन रुपीज़ का लॉस हो रहा है, और बढ़ाते आगे। अभी हम प्रॉफिटेबल नहीं हुए और मार्केट अप डाउन हो रही है, चलिए कोई बात नहीं। देखिए अब ढाई सौ रुपये का नुकसान हो रहा है, अब यहाँ चार सौ रुपये का नुकसान आ रहा है और रेंज के आसपास मार्केट आने की कोशिश कर रहा है। अब देखिए एक सौ सत्तर रुपये का प्रॉफिट आया, two sixty eight, three eight one, ये देखिए ऑलमोस्ट आपको साढ़े पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट आ गया है। तो आपको पूरा होल्ड करने की ज़रूरत नहीं है। बाईस मई तक आपको ये प्रॉफिट आ चुका है। अब आप चाहे तो 80 परसेंट के आसपास का प्रॉफिट आ गया, अब आप चाहे तो अपनी स्ट्रेटजी एग्जिट कर लीजिए, पूरा होल्ड करने की ज़रूरत नहीं है। और कई बार क्या होता है, जो लास्ट वाला वीक होता है ना, वो ज़्यादा वोलेटाइल होता है, मंथ का जो लास्ट वीक होता है, तो आप उससे पहले भी इसको एग्जिट कर सकते हैं और इससे बाहर हो सकते हैं, ठीक है ना। तो आपको प्रॉफिट आ गया था, बाहर हो सकते हैं। तो इस तरीके से Iron Condor के थ्रू काम किया जा सकता है। और एडजस्टमेंट मैंने बताई थी, एक बार उसको बैक टेस्ट करना अपने हिसाब से और उसको देखना कि अगर हम ऊपर नीचे इसको एडजस्ट करते हैं तो चीज़ें कैसे मैनेज होगी, ठीक है। तो ये दोस्तों हो गया हमारा आ, ये काम हो गया। चलिए अब क्या हम डिस्कशन कर रहे हैं, एक स्ट्रैटेजी और मैंने आपको बोली थी Batman strategy. Batman strategy कैसे काम करती है जरा उसको देखते हैं। देखिए Batman strategy में हम करते क्या है, build a new custom strategy पे जाते हैं। वही अट्ठाईस नवंबर वाली निफ्टी की जो एक्सपायरी एक बार उस पर एक बार स्ट्रैटेजी बनाते हैं। तो 1200 पॉइंट की हमारी रेंज है, तो हम क्या करेंगे, 1200 पॉइंट दूर जा करके हम एक कॉल और पुट बाय करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, तेईस अस्सी पे जाते हैं। ये देखिए 1200 पॉइंट नीचे हमने एक पुट बाय कर ली, ठीक 1200 पॉइंट ऊपर हम एक कॉल भी बाय करते हैं। तो एक रेंज वाली स्ट्रैटेजी बनती है। अब देखिए इसमें क्या है, नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मुझे प्रीमियम लग रहा है। अब ये प्रीमियम मुझे मार्केट के अंदर नहीं देना और प्रीमियम कमाने वाली स्ट्रेटेजी बनानी है। तो हम क्या कर रहे हैं, यहाँ देखिए 200 पॉइंट नीचे अगर हम जाते हैं, तेईस छः सौ पे जाते हैं, तो हमें यह पता लग रहा है कि अस्सी रुपये की एक पुट चल रही है। तो हम इसके अगेंस्ट में दो दो क्वांटिटी यानी डबल क्वांटिटी जितनी हमने यहाँ पर लॉट लिया है उसका डबल जाकर के शॉर्ट कर देते हैं। अब इस स्ट्रेटेजी को दोस्तों हम कहते हैं Batman strategy. अब देखिए इसका एक कान बना है, ये देखिए मैं एक कान दिखा रहा हूँ आपको। देखिए बैटमैन के दो कान होते हैं ना ऊपर जो उसकी कैप होती है, तो ये देखिए बैटमैन का देखिए एक कान बना है। अभी एक कान हमें और बनाना है यहाँ पर। वो कान देखिए कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा। अब 1200 पॉइंट ऊपर की हम क्या कर रहे हैं, एक कॉल बाय करते हैं। ये देखिए 90 रुपीज़ वाली ये जो कॉल है ये बाय करी, फिर 200 पॉइंट नीचे जाकर के हमने ये देखा, ये देखिए ये 64 की चल रही है, तो अगर 64 वाली दो मैं शॉर्ट करता हूँ तो उससे क्या होगा, इसका प्रीमियम इससे ज़्यादा हो जाएगा, है ना, इसका प्रीमियम इससे ज़्यादा हो जाएगा, एक सौ तीस रुपये प्रीमियम हो जाएगा। दो मैं शॉर्ट करूँगा तो ये देखिए दो मैंने यहाँ शॉर्ट करी, अब दो कान हमारे पास इकट्ठे हो गए, ये दो कान है, राइट। तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर आपका मैक्स प्रॉफिट आ रहा है सात हज़ार चार सौ, जो चालीस पैंतालीस दिन बाद वाली एक्सपायरी है, लेकिन इसके अंदर जो फंड नीडेड है वो थोड़ा ज़्यादा है, यहाँ एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ लग रहा है, लगभग नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ लगेगा। और अभी जो सेबी के नए मार्जिन रूल्स आ रहे हैं इसमें और ज़्यादा हो जाएगा, है ना। तो जिनके पास थोड़ा फंड ज़्यादा है वही इस स्ट्रेटेजी को एग्जीक्यूट कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं कर पाएंगे। अब इस स्ट्रेटेजी में मैक्सिमम प्रॉफिट सात हज़ार चार सौ है, लेकिन वो कहाँ पर है, वो है इस कान के टॉप है। ये जो दो कान है ना इसके टॉप आपको दिख रहे हैं, लेकिन जो मिड वाला एरिया है ये मिड वाला एरिया नहीं है इतना प्रॉफिट। देखिए पे ऑफ टेबल में दिखाता हूँ, वो तो सिर्फ ढाई हज़ार ही है। तो ढाई हज़ार अगर अप्रोक्स हम मान ले तो लगभग दो परसेंट ही कह लो, तीन परसेंट कह सकते हो आप, लगभग तीन परसेंट का ही प्रॉफिट है। तो अगर आपको ढाई हज़ार, अब देखिए इस स्ट्रेटजी में भी क्या है, हम सेम चीज़ ही करने की कोशिश करेंगे। ढाई हज़ार हमारा है जो ये बीच में प्रॉफिट आएगा इस रेंज में, तो अगर ढाई हज़ार हमारा प्रॉफिट आ जाता है तो भी हम स्ट्रेटजी बंद कर देंगे, या ढाई हज़ार के आसपास नुकसान आ जाता है तो भी हम स्ट्रेटजी बंद कर सकते हैं। लेकिन इस स्ट्रेटजी के अंदर एक खामी है, अगर मार्केट अननेसेसरी वॉलेटाइल्ड हो गई, जैसे कि आप देखिए इसकी एक रेंज है, रेंज क्या है, वैसे तो छः परसेंट नीचे सात परसेंट ऊपर की तरफ है, लेकिन मार्केट कभी गैप अप गैप डाउन हुई किसी न्यूज़ की वजह से, किसी भी वजह से, तो आपको अच्छा खासा नुकसान आ सकता है। तो इसमें अनलिमिटेड नुकसान का पोटेंशियल है। तो ये Iron Condor नहीं है जिसके अंदर लिमिटेड लॉस है, ये अनलिमिटेड लॉस के हिसाब से चलती है, तो वो दोस्तों इसके अंदर इश्यूज आते हैं। तो अगर हम इस स्ट्रेटेजी को प्ले करें मार्केट के अंदर तो क्या रिजल्ट आएगा, तो एक बार इसको वापस सिमुलेटर के ऊपर बनाते हैं और देखते हैं। तो सेम स्ट्रेटेजी एक बार बनाएंगे, इसको एक बार क्लियर करेंगे और ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए वापस हम जाते हैं, यहाँ पर देखिए हज़ार पॉइंट का गैप था ना, तो हज़ार पॉइंट के हिसाब से क्रिएट कर रहे हैं। तो तीस मई पे जाते हैं, तो यहाँ देखिए आ, तेईस छः सौ की हम एक कॉल बाय बाय करेंगे, ठीक है, और 200 पॉइंट नीचे। अच्छा, इसको अगर मैं 200 पॉइंट नीचे करता हूँ तो ज़्यादा प्रीमियम नहीं मिल रहा है, लेकिन जो भी मिल रहा है उसको करते हैं, एक बार बनाते हैं। ये देखिए, तो प्रीमियम ज़्यादा नहीं है, बीच में बहुत कम प्रीमियम है, लेकिन फिर भी एक बार बनाते हैं और एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो इक्कीस छः सौ वाली हम, ये देखिए, इसको हम बाय करते हैं और 200 पॉइंट नीचे हम दो लॉट शॉर्ट करते हैं। अब दोस्तों दो बैटमैन हमारे बन गए और बीच में आप देखिए एक यहाँ पर आपको दिख रहा है जिसमें सिर्फ नौ सौ रुपये का आपको दिख रहा है कि सिर्फ नौ सौ रुपये का प्रॉफिट आएगा इस स्ट्रैटेजी को बनाने में। तो एक बार इसको एक दिन आगे बढ़ाते हैं तो दो सौ सत्तर आ गया, दो सौ तीन सौ रुपये प्रॉफिट आ गया, दो सौ दस, चार सौ अस्सी, और बढ़ाते हैं, एक सौ अट्ठाईस का नुकसान आ रहा है, तीन सौ नब्बे का लॉस आ रहा है, फिर हंड्रेड रुपीज़ प्रॉफिट आ गया, साढ़े चार सौ, दो सौ चौबीस तारीख तक हमें नौ सौ रुपये का प्रॉफिट आ चुका है इस स्ट्रैटेजी में। तो मैं चाहूँ इस स्ट्रैटेजी को यहीं से बंद करके अपना प्रॉफिट बुकिंग कर सकता हूँ, लेकिन अगर मैं इसको और ज़्यादा आगे एक्सटेंड करता हूँ तो क्या होगा ज़रा देखते हैं। तो क्या ये प्रॉफिट बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, तो उसको एक बार चेकआउट करते हैं। फिर देखिए एक्सपायरी होगी, एक्सपायरी वाला दिन आ गया, मार्केट एक रेंज के अंदर रहा और मुझे प्रॉफिट आ गया। तो इसके अंदर जो रेंज है ना, वो रेंज थोड़ी और वाइड हो जाती है और ये बीच वाला पार्ट मिलना थोड़ा आसान होता है, ये जल्दी मिलता है, क्योंकि डीके जल्दी होगा तो वो डीके आपको थोड़ा जल्दी मिल जाता है। दैट्स वाई रीज़न ये जो स्ट्रैटेजी है ये आपको जल्दी डीके दे सकती है, इसमें डीके जल्दी होगा, थीटा डीके जल्दी होगा। तो इस तरीके से दोस्तों स्ट्रैटेजी बनती है। अब हमने अब बात करी थी सिर्फ मंथली वाली, अगर हम ईयरली वाली स्ट्रेटेजी बनाना चाहें तो क्या बना सकते हैं? जी हाँ, ईयरली वाली स्ट्रेटेजी भी मार्केट में बन सकती है, जिसके अंदर बहुत वाइड रेंज आपको मिलती है। जैसे कि देखिए निफ्टी के अंदर ईयरली वाली अगर हम बनाएं तो एक बार इसकी एक्सपायरी करते हैं, एक बार करते हैं expiry, one second, build a new custom strategy Nifty, एक सेकेंड, ये देखिए, तो ये देखिए 2025 दिसंबर वाली अगर हम एक्सपायरी ले, जो लगभग एक साल तीन महीने बाद की एक्सपायरी है, तो इसमें आप ये स्ट्रेटजी बना सकते हैं अपने हिसाब से। देखिए मार्केट चल रहा है पच्चीस हज़ार पे, तो हमने क्या देखना, सबसे पहले रेंज देखनी है, मार्केट की रेंज क्या है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर आते हैं, सबसे पहले हम लगाते हैं बारह महीने का टाइम फ्रेम, ट्वेल्व मंथ्स का टाइम फ्रेम। तो हमें एक रेंज पता लग गई सत्ताईस सौ, तीन सौ पॉइंट और बढ़ा करके हम राउंड फिगर में कहते हैं तीन हज़ार रुपये की रेंज है आ, इसकी, ठीक है। तो हमने क्या करा, पच्चीस हज़ार पे मार्केट है, तीन हज़ार प्लस करेंगे तो अट्ठाईस हज़ार वाली हम एक काम करते हैं, हम शॉर्ट कर देते एक कॉल, ठीक है, शॉर्ट कर दिया, अट्ठाईस हज़ार, पच्चीस परसेंट यहाँ मिलेगा। यहाँ पर देखिए फंड नीडेड ज़्यादा है, डेढ़ लाख रुपए। और इसी तरीके से हम एक पुट देखते हैं मार्केट के अंदर, तो हमने पुट कैसे देखनी है, बाईस हज़ार वाली, ठीक है ना, तीन हज़ार पॉइंट नीचे, तो वो हमने क्या करी, शॉर्ट कर दी। अब ये देखिए थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ आपको मिलेगा, सत्ताईस परसेंट का रिटर्न है, इसमें फंड नीडेड है one point eight three lakh rupees आपका लगेगा। ये दोस्तों फंड यहाँ पर लगेगा। तो मार्जिन नीडेड नॉर्मली डेढ़ लाख है, शुरुआत में इतना पैसा चाहिए, अदरवाइज ब्लॉक्ड आपका डेढ़ लाख होगा। तो डेढ़ लाख रुपए में दोस्तों ये स्ट्रेटजी आपकी बन जाती है। अब इसमें भी दोस्तों वही है कि मार्केट में एक रेंज मिल गई, कितनी रेंज मिल गई, बीस हज़ार चार सौ तक तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा मार्केट में, और उनतीस हज़ार पाँच सौ तक भी आपको मार्केट में कोई नुकसान नहीं होगा इस स्ट्रैटेजी में अगर एक्सपायर कर जाती है। और मेन जो आपको ये अड़तीस हज़ार का प्रॉफिट है, ये बाईस हज़ार से लेकर के अगर मार्केट अट्ठाईस हज़ार के बीच में रहती है तो आपको पूरा पैसा मिल जाएगा, अदरवाइज आपको मार्केट के अंदर नुकसान आएगा। तो आप ये देख सकते हैं मार्केट अगर और ज़्यादा नीचे गिरती है, जैसे कि देखिए पे ऑफ चार्ट आपको यहाँ पर दिखाएगा, ये देखिए मार्केट किस तरीके से ऊपर नीचे जाएगी तो आपके प्रॉफिट एंड लॉसेस चलेंगे, तो वो आपको यहाँ पर पता लग जाते हैं। यहाँ देखिए ग्राफ भी आपको दिख रहा है, ये देखिए मार्केट तीस हज़ार पे तब भी आपको कोई खास नुकसान नहीं, थोड़ा सा नुकसान होगा, बत्तीस हज़ार पे आपको ज़्यादा नुकसान हो यहाँ पर मार्केट में हो जाएगा। तो इसके साथ भी आप Iron Condor बना सकते हो, जैसे कि आप क्या कर सकते हो प्रोटेक्शन के लिए, इक्कीस हज़ार वाली आपने क्या करा, एक कॉल बाय कर ली, ठीक है, आपकी देखिए स्ट्रैटेजी देखिए कहाँ किस तरीके से तब्दील हुई है। और फिर उनतीस हज़ार वाली आपने एक वहाँ पुट बाय कर ली, यहाँ कॉल बाय कर ली। अब यहाँ पर देखिए एक Iron Condor बन गया आपका, यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए चौदह परसेंट की रेंज नीचे की तरफ है, चौदह परसेंट की रेंज ऊपर की तरफ है। यहाँ पर रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशो ज़्यादा मेंटेन हो रहा है, तो अगर मार्केट इस रेंज में रहता है तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये मिल जाएगा और आपका मैक्सिमम कितना चले जाएगा, नौ हज़ार पे चले जाएगा इस रेंज से अगर बाहर आ गया, ठीक है ना, इस रेंज के अपोजिट डायरेक्शन में चला गया, और अदरवाइज आपको ये पैसा मिल जाएगा। यहाँ रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशो ज़्यादा अच्छे से मेंटेन हुआ। तो देखा जाए तो ईयरली वाली करने में ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है, क्योंकि इसमें प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है 56%। 56% प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट होने का मतलब ये है कि 100 ट्रेड में से आपके 55 ट्रेड आपके प्रॉफिट प्रॉफिट होने के चांसेस है। तो आप इस स्ट्रेटेजी को क्या है प्ले करके छोड़ भी सकते हो, करने दो मार्केट को जो करना है, भाई मैक्सिमम लॉस यही तो है 9200, या तो मार्केट ये ले जाएगी 9200, अगर इस रेंज में रही तो ये पैसा मुझे मिल जाएगा। और इसके चांसेस कितने हैं, 50% है। तो अगर मैं 10 साल मार्केट के अंदर ट्रेड करूं, 10 साल में मैंने मार्केट को फॉर एग्जांपल एक लॉट के हिसाब से कैलकुलेट कर रहे हैं, ज़्यादा आप कॉम्प्लिकेट मत करना, एक लॉट के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं कि 10 साल में मान लेते हैं हमने 5 ट्रेड ठीक ठीक करे जिसके अंदर हमें 15 15 16 16 हज़ार रुपये आए, ठीक है।
और पांच ट्रेड हमने यहाँ गलत करे जिसमें नौ नौ हज़ार पे गए, तब भी हम मार्केट में प्रॉफिटेबल हो जाएंगे। तो बात समझ रहे हैं? तो ये रिलायबल स्ट्रेटजी होती है जिसके अंदर आप शांति से बैठ सकते हो और रीबैलेंस करना चाहे तो रीबैलेंस कर सकते हो, मतलब एडजस्टमेंट करना चाहे, यानी मार्केट थोड़ी इधर आ रही है तो कॉल को शिफ्ट करते रहो इधर, और मार्केट इधर जा रही है तो पुट को शिफ्ट करते रहो इधर। तो इस तरीके से दोस्तों चीज़ें मैनेज हो जाती है। और ईएलडी वाले में क्या है, आपको एग्जीक्यूशन कॉस्ट कम लगती है, यानी साल में आपने चार ही ट्रेड तो लिए और ज़्यादा मतलब एक एक बार तो आपने बाय करा तो एग्जीक्यूशन कॉस्ट बहुत कम है। वीकली वाले में एग्जीक्यूशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है, दैट्स वाई रीज़न मैंने आपको सजेस्ट नहीं कर रहा कि मैं आप वीकली करो, क्योंकि एक स्प्रेड आप इस तरीके का Iron Condor वगैरह बनाओगे तो उसके अंदर आपके दो सौ रुपये तो वैसे ही लग जाएंगे, और एक लॉट पे आप ट्रेड कर रहे हो तो एग्जीक्यूशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा आएगी, और ये ईयरली वाले में एग्जीक्यूशन कॉस्ट बहुत कम आती है, तो यहाँ पर चीज़ें और अच्छे से मैनेज हो जाती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये कुल मिलाकर के बहुत सारी चीज़ें मैंने बताई और ये आपको समझ में आ गई होगी। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर। अब ये मैंने अब आपको बहुत सारी स्ट्रेटजीज बताई हैं और ये तीन चार स्ट्रेटजीज हैं अलग अलग, उसके ऊपर लगा सकते हैं, तो काफ़ी रिलायबल रहता है। मेरी वन ऑफ द फेवरेट अगर आप बोलो कि अगर मैं बनाना चाहूँ तो मैं किस उसके ऊपर बनाना चाहूँगा, तो मैं ईएलडी वाली बनाना चाहूँगा जिसके अंदर मैं Iron Condor बनाऊँगा, जिसके अंदर मैं थोड़ी एडजस्टमेंट कर सकता हूँ, प्रीमियम मुझे थोड़ा ज़्यादा मिलता है, प्लस थोड़ा रिलैक्सफुल में रहूँगा, मार्केट अननेसेसरी चार पाँच परसेंट ऊपर नीचे आएगा तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो वो करने में मैं ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ और एग्जीक्यूशन करने में यानी स्ट्रेटेजी को एग्जीक्यूट करने में मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। अदरवाइज आप मंथली भी कर सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा बैक टेस्ट वगैरह करके देखिए कि किस तरीके से आपको प्रॉफिट एंड लॉसेस मार्केट में आ रहे हैं, तो वो थोड़ा सा आपको कैप्चर करना पड़ेगा। तो इनिशियल बेसिस पे आपको क्या करना चाहिए, पेपर ट्रेड करना चाहिए। आप कुछ महीने पेपर ट्रेड करिए और देखिए कि कितना प्रॉफिट आ रहा है, कितना लॉस आ रहा है, और उसके बाद आपको पता लगेगा कि चीज़ें कैसे मैनेज हो रही है। पेपर ट्रेड करने के लिए बहुत बढ़िया एक प्लेटफॉर्म हमें मिलता है सेंसिबुल का। तो अगर आपके पास ज़ेरोधा अकाउंट वगैरह होता है तो ज़ेरोधा होल्डर को सेंसिबुल फ्री में मिलता है, तो वो फ्री में आपका वर्चुअल ट्रेड हो जाता है। आप वर्चुअल ट्रेड करके देख सकते हैं, Iron Condor वगैरह बना करके देख सकते हैं कि कितना प्रॉफिट आ रहा है, कितना लॉस आ रहा है। पर डे आप उसको चेक करिए, लाइव मार्केट के हिसाब से वो काम करेगा, टाइम डिके वगैरह आपको बताता रहेगा और आप चीज़ें उस हिसाब से मैनेज कर पाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ तक वीडियो के अंदर रुके तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और यहाँ तक रुके तो मेरी भी कुछ जिम्मेदारी आपके लिए बनती है। आपको एक फ्री इंट्राडे ट्रेडिंग का कोर्स मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ, जिसके लिए आपको कोई पैसा नहीं देना है। उसके अंदर आप option scalping, option systematic trading और इक्विटी कैश के अंदर कैसे इंट्राडे प्ले कर सकते हैं उसके बारे में बताया, क्या इसके अंदर रिस्क होता है, क्या रिवॉर्ड की प्रोबेबिलिटी हम रख सकते हैं, तो सारी चीज़ें दोस्तों हमने बताई है। तो वो आपको लेना है तो इसके लिए आ, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, बस थोड़ी सी आपको मेहनत करनी है। मेहनत क्या है, चैनल सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना है, और एक गूगल फॉर्म हमने डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में दिया है, उस फॉर्म को फिल करके हमें भेज दीजिए। देन हम दो से तीन दिन के अंदर ईमेल के थ्रू वो कोर्स प्रोवाइड करा देंगे। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।